एक दिन एक घर होगा, सुंदर सा महल होगा, सुकून की दीवारों पर सुंदर सा मंजर होगा। नमस्कार दर्शकों, मैं मोनिका शर्मा आप सभी का दिल से स्वागत करती हूँ आज के इस विशेष कार्यक्रम में, बहुत ही खास कार्यक्रम में। एक घर का सपना हर किसी की चाहत होती है और इस सपने को साकार कर रहे हैं, लाखों करोड़ों भारतीयों के सपने को अंजाम दे रहे हैं हमारे प्रधानमंत्री माननीय श्री नरेंद्र मोदी जी अपनी योजनाओं और नीतियों के माध्यम से। आज हमारे साथ एक बहुत ही विशिष्ट मेहमान हैं जो प्रधानमंत्री की इन योजनाओं को, इन नीतियों को आगे बढ़ाने में अपनी बहुत ही अहम भूमिका निभा रहे हैं। तो आइए दर्शकों, सबसे पहले आपको मिलवाते हैं हमारे बहुत ही खास मेहमान। आप हैं केंद्रीय आवास और शहरी विकास राज्य मंत्री छत्तीसगढ़ की ही धरा से श्री तोखन साहू जी। आपका बहुत बहुत स्वागत है मंत्री महोदय कि आप स्टूडियो में आए, अपना बेशकीमती वक्त हमें दिया। दूरदर्शन की तरफ से मैं आपका हार्दिक स्वागत करती हूं और साथ ही दर्शकों को बताना चाहूँगी कि आज दर्शकों हम बात करेंगे मंत्री महोदय से शहरी विकास के बारे में और साथ ही स्वच्छ भारत मिशन के बारे में कि कैसे प्रधानमंत्री आवास योजना लाखों करोड़ों भारतीयों के सपने को साकार कर रही है। तो मंत्री महोदय, बिना देरी किए कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं। अ, एक यज्ञ की शुरुआत की है हमारे माननीय प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने, जिसमें लाखों करोड़ों भारतीयों के सपने को वो साकार कर रहे हैं, एक घर के सपने को। तो ये जो योजना है प्रधानमंत्री आवास योजना, ये कैसे इस सपने को सुनिश्चित करने का प्रयास करती है?
मोनिका जी, सबसे पहले मैं दूरदर्शन के माध्यम से सभी दर्शकों का जो हमें देख सुन रहे हैं, मैं सबका अभिनंदन करता हूं।
जी।
सबको जय श्री राम, सबको प्रणाम।
जी।
जैसा कि आपने कहा कि हमारे देश के माननीय यशस्वी प्रधानमंत्री जी ने कैसे करोड़ों लोगों के जो सपने होते हैं कि सबके पास अपना आवास हो, सबके सिर पर एक छत हो, इस सपना को साकार करने का काम यदि इस देश के किसी प्रधानमंत्री जी ने किए हैं तो वह माननीय नरेंद्र मोदी जी ने किए हैं।
जी। बिल्कुल। बिल्कुल।
पक्का मकान हो, ये सपना होता है, पर कभी किसी ने सोचा नहीं।
जी।
लेकिन हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी ने न केवल सोचा बल्कि योजना बनाई, योजना को धरातल पर लाने का काम किया।
जी।
और योजना बनती कैसे है? हमारे यहाँ कहावत है कि जाके पैर ना फटे बेवाई, वो क्या जाने पीर पराई।
जी।
जिसके पैर में बेवाई फटा होता है वही उसके दर्द को जानते हैं।
जी।
माननीय नरेंद्र मोदी जी गरीबी में पले हैं, गरीबी में बढ़े हैं, गरीबी में उन्होंने जीवन जिया है। इसलिए गरीब गरीब क्या होता है, इस गरीबी के दर्द को वो जानते हैं।
जी। बिल्कुल।
इसलिए ये योजना बन करके आती है और न केवल आती है बल्कि माननीय प्रधानमंत्री जी ने चार करोड़ आवास इस देश की जनता को पहले ही समर्पित कर चुके हैं।
हम्म, हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
और माननीय मोदी जी के तीसरे टर्म में, तीसरे कार्यकाल में, पहले ही मीटिंग में, कैबिनेट की पहले ही मीटिंग में तीन करोड़ आवास की स्वीकृतियाँ दे दी, दे दिए हैं।
जी। हम्म हम्म। जी।
बजट में भी इसका प्रावधान हो गया है।
जी।
दो करोड़ आवास ग्रामीण क्षेत्रों में गरीबों के सपनों को साकार होगा और एक करोड़ शहरी लोगों के लिए आवास का निर्माण होगा।
हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म।
एक बड़ा, बड़ी सोच के साथ
बिल्कुल।
व्यक्ति सोचता क्या है?
जी।
दिन भर कमाएगा, खाएगा, बाहर में रहेगा, मेहनत मजदूरी करेगा और जब शाम को घर लौटे तो वो भी सुकून के साथ अपने घरों पर रहे।
जी। बिल्कुल। जी।
ये सपना साकार यदि हो रहा है तो माननीय हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री मोदी जी के कारण हो रहा है।
जी।
हमने देखा है, मैं ग्रामीण क्षेत्र से आता हूँ, एक छोटा सा गांव है डिंडवरी।
हम्म हम्म। जी।
मेरा सौभाग्य है कि मैं ग्राम पंचायत के पंच से लेकर के एक छोटी इकाई से लेकर के लोकतंत्र की सबसे बड़ी मंदिर लोकसभा में जाने का सौभाग्य भारतीय जनता पार्टी और हमारे राष्ट्रीय नेतृत्व के आशीर्वाद से मिला है।
बिल्कुल।
बिलासपुर लोकसभा क्षेत्र की जनता का आशीर्वाद मुझे मिला है।
जी।
इसलिए मैंने गांव को भी देखा है और मैंने शहरों को भी देखा है कि कैसे लोगों का जीवन, कैसे लोग जीवन जीते हैं और कैसे अपने सपनों को साकार करने के लिए क्या-क्या सपने सजोए रहते हैं।
हम्म हम्म। जी।
और ये प्रधानमंत्री आवास एक यज्ञ ही के समान ही है, जैसा कि आपने कहा कि यज्ञ ही है।
बिल्कुल।
और इस यज्ञ को साकार करने के लिए माननीय प्रधानमंत्री जी ने एक एक योजनाओं के माध्यम से लोगों के जीवन को संवारने का काम कर रहे हैं।
जी जी।
मैं समझता हूँ कि 80 प्रतिशत से ज़्यादा जो लक्ष्य है उसको पूरा कर लिया गया है और अभी ये तीसरे टर्म में जो तीन करोड़ आवास की स्वीकृतियाँ दिए हैं, ये बहुत जल्दी ये, ये इसके कार्य प्रारंभ हो, हो जाएंगे।
हम्म हम्म। जी। जी।
शहरी क्षेत्रों में जो रेहड़ी पट्टी वाले लोग हैं, जो रोजी मजदूरी के लिए आते हैं, रोजगार के लिए आते हैं, उनके लिए भी आवास का ये सपना साकार होगा।
हम्म हम्म। जी। जी जी। तो ये तो आपने एक बहुत ही दिल को छू लेने वाली बात बताई कि कैसे कोई गरीब का दर्द समझकर उनके जीवन को स्पर्श कर सकता है, उनके जीवन में इतना बड़ा बदलाव ला सकता है। और एक जो बहुत ही आम सपना होता है कि सर पे छत हो, जैसा कि आपने कहा कि जब वो शाम को थक कर घर पर आए तो उसके सर पर छत हो, इस सपने को अमली जामा पहना रहे हैं हमारे प्रधानमंत्री माननीय श्री मोदी जी और स्वयं आप भी, इस पर हमें गर्व है। मंत्री महोदय, अभी आपने बात की कि कैसे शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों में आवास बनाए जा रहे हैं, तो आपने बताया कि करोड़ों आवास जो है वो बन रहे हैं। अब यह कैसे सुनिश्चित किया जा रहा है कि जो पात्र व्यक्ति हैं, जिनको सबसे ज़्यादा ज़रूरत है इन आवासों की, ये कैसे सुनिश्चित किया जा रहा है कि ये आवास उन्हीं तक पहुँचे?
देखिए, सरकार जब योजना बनाते हैं तो विभिन्न स्तर पर उसकी मॉनिटरिंग करते हैं।
जी।
गरीबी रेखा 2011 सर्वे सूची सरकार के पास उपलब्ध है।
हम्म हम्म।
उन सर्वे के आधार पर आ, कि किसको आवास देना है, उन्हीं गरीबी रेखा आ, को माध्यम बना करके उनको प्राथमिकता के आधार पर जिसके अंक निर्धारित होते हैं कि किस गरीब का कितने अंक हैं,
जी। हम्म हम्म। जी। हाँ हाँ। हाँ हाँ।
तो उसके आधार पर ये प्राथमिकताएं तय होती है गरीबी रेखा 2011 सर्वे सूची के आधार पर।
जी। जी।
उसमें भी माननीय प्रधानमंत्री जी ने एक बहुत दूरदर्शी सोच के साथ कि यदि किसी व्यक्ति जो पात्र हितग्राही हैं उनका नाम यदि छूट गया है तो आवास प्लस योजना में उसका नाम आ जाए, इसके लिए ग्राम सभा का आयोजन किया गया।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी।
स्थानीय निकायों के माध्यम से उनका नाम आ जाए, उनके माध्यम से भी, भी प्रस्ताव मंगाया गया और प्रस्ताव मंगा करके उन नामों को भी जोड़ करके प्रधानमंत्री आवास का लाभ हर जरूरतमंदों को मिले, ये प्रयास सरकार के द्वारा किया गया है।
हाँ हाँ। जी। हम्म हम्म। जी। जी जी।
आवास प्लस आवास प्लस प्लस योजना के माध्यम से हर गरीब तक पहुंचने का काम सरकार कर रही है।
जी जी। जी, तो ये सुनिश्चित किया जा रहा है कि जिनको वाकई में ज़रूरत है, सबसे पहले ये आवास उन तक उपलब्ध हो।
जी। जी।
माननीय महोदय, छत्तीसगढ़ की बात करें और हमें गर्व है कि आप छत्तीसगढ़ की धरा से आते हैं और इतने ऊंचे पद पर आसीन हैं। छत्तीसगढ़ के अपने प्रदेश की बात करें तो ये जो आवास योजना है, ये इसने कितने कैसे जीवन में बदलाव लाया है शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों में?
आप ग्रामीण क्षेत्र में और आज से दस साल पहले आप जा कर के देखे होंगे और इन दस सालों के बाद जो गाँव में जो गाँव में परिवर्तन आया होगा और जो शहरों में परिवर्तन आया होगा, हम उसे स्पष्ट महसूस कर सकते हैं।
जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी। जी। हम्म हम्म।
पहले गांव में जाकर के आप देखते होंगे तो केवल खपरेल का मकान होता था।
बिल्कुल।
और मैं मैं एक बिलासपुर लोकसभा क्षेत्र की यदि किसी एक गांव को ही बताऊं जहां आदिवासी बाहुल गांव है, खुड़िया, लोरमी विधानसभा का, वहां आप जा कर के देखेंगे तो अनेकों ऐसे आपको आवास मिलेगा पक्का मकान के रूप में, जहां लोगों के लिए पक्का मकान बनाया गया।
जी। हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। जी।
उस पक्के मकान में शौचालय का भी निर्माण हुआ है और शौचालय के साथ साथ उस पक्के मकान में बिजली की भी व्यवस्था को सुनिश्चित किया गया है।
हाँ हाँ हाँ। हम्म हम्म हम्म।
तो हर गरीब सम्मान के साथ रह सके, हर ज़रूरतमंद भारत देश में, गांव में, अपने शहरों में सम्मान के साथ जी सके।
जी। हम्म हम्म।
हर गरीब को भी सम्मान के साथ जीने का अधिकार है।
हम्म।
ये अधिकार देने का काम यदि किसी ने किए हैं तो हमारे इस देश के यशस्वी प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी किए हैं।
जी। जी, बिल्कुल अ, मैं बिल्कुल आपसे इस बात पे एग्री करूँगी और साथ ही अ, कैसे अलग-अलग योजनाएँ मिल के और इस देश की तस्वीर को बदल रही हैं, एक साथ काम कर रही हैं, इस पर मैं आऊँगी। इससे पहले अ, मेरे मन में एक प्रश्न आया, अभी आपने गाँव और शहरों की बात की, तो एक बहुत बड़ी आबादी जो है, वो शहरों में आकर बस रही है, रोज़गार की तलाश की बात हो या फिर पढ़ाई के लिए, बहुत सारे लोग जो हैं वो शहरों में आकर बस रहे हैं। तो शहरों में उनके लिए आवास किस तरीके से सुनिश्चित किए जा रहे हैं कि वो सही तरीके से रह सकें, उन्हें सही आवास उपलब्ध हो?
शहरों में भी हमारे स्थानीय निकायों के माध्यम से आ, सरकार के पास सूची आती है, हमारे प्रदेश की सरकार केंद्र सरकार को भेजती है कि कौन पात्रता रखते हैं, उनकी मॉनिटरिंग की जाती है कि पात्र कौन है, अपात्र कौन है।
जी। हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
और जो आ, बड़े परिवार हैं,
जी।
उन बड़े परिवारों को यदि कोई 18 साल से ऊपर का व्यक्ति है और अपने माता पिता से अलग रह रहा है तो सरकार ने तय किए हैं कि उनको भी आवास दिया जाएगा।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। जी।
परिवार बढ़ रही है तो परिवार के आवश्यकता के अनुसार आ, मकान का भी निर्माण हो जिसमें हर परिवार सम्मान के साथ रह सके।
जी। जी। जी, बिल्कुल। तो यहीं पर हम आते हैं कि इसका भी एक सिक्के का जो दूसरा पहलू है, वो है झुग्गी-झोपड़ियाँ।
जी।
तो झुग्गी-झोपड़ियों के पुनर्निर्माण के लिए भी कुछ योजनाएँ चलाई जा रही हैं कि जो लोग अ, झुग्गी-झोपड़ियों में बसे हैं, वो भी एक सुंदर और स्वस्थ जीवन जी सकें।
उसके लिए भी सरकार की योजना है।
जी।
जो झुग्गी झोपड़ी में वर्षों से रह रहे हैं, जिनके बारे में कभी किसी ने सोचा नहीं कि ये किस तरह से जीवन जी रहे हैं, माननीय प्रधानमंत्री जी ने हर हर शहरों में ये सर्वे करा करके कि कि, कितनी संख्या में ये झुग्गी झोपड़ी में लोग रह रहे हैं और जहाँ रह रहे हैं वो मकान शासकीय वो भूमि शासकीय भूमि है, उनका सर्वे करा करके उन पर आ, कई स्टोरी के मकान बना करके उनको वही व्यवस्थित रूप से उनके लिए बिजली की व्यवस्था हो, उनके लिए पानी की व्यवस्था हो और उनके बच्चों के लिए पढ़ने के लिए स्कूलें हों आसपास में, हाट बाज़ार हो, ये सारी चिंता शहर विकास मंत्रालय के द्वारा के माध्यम से किया जा रहा है।
हुँ, हुँ। जी। जी। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। जी। जी। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। जी, जी।
हाँ।
तो कितनी सुंदर सोच है कि मतलब हर व्यक्ति को, देश का कोई भी नागरिक हो, उसको एक सम्मानजनक जीवन जीने का अधिकार मिले।
जी। बिल्कुल।
ये हमारे जो माननीय प्रधानमंत्री हैं, जो सतत कार्य में लगे रहते हैं और ये कोशिश करते रहते हैं कि कैसे जो देश का विकास है, वो देश को एक बहुत ही उज्ज्वल भविष्य की तरफ ले जाए, ये उनकी निरंतर कोशिश रहती है।
मैं तो मोनिका जी ये कहूँगा कि ये देश का सौभाग्य है कि माननीय नरेंद्र मोदी जी जैसा प्रधानमंत्री इस देश को मिला है, जो केवल अपने बारे में नहीं सोचते, वो 140 करोड़ देशवासियों के बारे में सोचते हैं।
जी। जी। बिल्कुल। जी। हुँ, हुँ।
यही 140 करोड़ देशवासी उनके परिवार हैं।
जी।
ये कैसे सम्मान के साथ रहे, सम्मान के साथ जिए, कैसे सबका जीवन स्तर ऊपर उठे, यही चिंता माननीय हमारे देश के प्रधानमंत्री जी करते हैं और सबके लिए योजना बना करके जब कोई परिवार का एक व्यक्ति तरक्की करता है तो केवल उस परिवार के उस व्यक्ति का तरक्की नहीं होता, बल्कि उस परिवार का तरक्की होता है, उन्नति होता है।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ। हुँ। जी। बिल्कुल। जी।
और जब परिवार तरक्की करता है तो परिवार के साथ संबंध समाज से होता है, समाज तरक्की करता है और जब समाज आगे बढ़ने लगता है तो निश्चित रूप से देश विकास करता है।
जी। हुँ, हुँ। जी।
तो व्यक्ति के तरक्की से ही, व्यक्ति के खुशहाली से ही देश की तरक्की है।
जी, बिल्कुल और इसी सुंदर विचार के साथ आइए दर्शकों लेते हैं एक छोटा-सा विराम।
हम्म।
आप कहीं मत जाइएगा, मंत्री महोदय से हमारी चर्चा जारी रहेगी। दर्शकों एक बार फिर से स्वागत है। एक बहुत ही अच्छी चर्चा चल रही है मंत्री महोदय के साथ, श्री तोखन साहू जी के साथ। तोखन साहू जी, ब्रेक से पहले हम लोग बात कर रहे थे कि कैसे एक सुंदर सपना, एक सुंदर भारत जो है वो अपना आकार ले रहा है और इसी सुंदर भारत को अच्छा आकार, स्वच्छ आकार दे रहा है स्वच्छ भारत मिशन। तो प्रधानमंत्री जी ने जो एक ये बड़ी शुरुआत की है स्वच्छ भारत मिशन कि पूरा देश जो है उसमें स्वच्छता की बयार बहे, चाहे वो गांव के इलाके हों या फिर शहरी इलाके हों, इसने पूरे देश की तस्वीर बदल कर रख दी है। इसके बारे में आप हमारे दर्शकों को क्या बताना चाहेंगे?
स्वच्छ भारत मिशन हमारे देश के लिए इतना बड़ा मिशन है।
जी। जी।
माननीय प्रधानमंत्री जी 2015 में इस स्वच्छ भारत मिशन को जब लागू किए, लाल किले के प्राचीर से माननीय प्रधानमंत्री जी ने देशवासियों को आह्वान किए कि जब हम महात्मा गांधी जी की 150वीं जयंती मनाएंगे तो हमारा पूरा देश खुले में शौच मुक्त देश बन जाना चाहिए।
हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। जी। हाँ, हाँ। जी।
तब कुछ विपक्ष के लोग तो केवल हंसी उड़वा रहे थे, लेकिन प्रधानमंत्री जी आह्वान किए
जी। हम्म, हम्म।
स्वच्छ भारत मिशन के पर।
हम्म, हम्म।
और मैं समझता हूँ कि नारी सशक्तिकरण की दिशा में उठाया गया ये सबसे बड़ा कदम था।
बिल्कुल।
हम्म।
जी।
माननीय प्रधानमंत्री जी आह्वान करते हैं, व्यवस्था परिवर्तन होती है, घर घर शौचालय बनवाए जाते हैं,
हम्म, हम्म। हम्म।
माननीय प्रधानमंत्री जी के द्वारा जो राशि की व्यवस्था की गई है ग्रामीण क्षेत्रों में बारह हज़ार और शहरी क्षेत्रों में अठारह हज़ार।
जी। जी। हम्म हम्म।
लेकिन उसके साथ साथ देश में जो व्यवस्था परिवर्तन की बात थी, मैं बहुत गर्व के साथ कह सकता हूँ, आज हमारा पूरा देश खुले में शौच मुक्त देश बन गया है।
जी। जी। हम्म हम्म। बिल्कुल।
कभी हम कल्पना करके देखें, आज से दस साल पहले यदि हमारी माताएं बहनों को शौच जाना होता था तो लोटा लेकर के रात का इंतज़ार करती थी, खुले में शौच जाती थी, पानी हो, बरसात हो, ठंड हो, ओला हो, लेकिन ऐसे समय में शौच के लिए जाना एक कितनी तकलीफ की बात थी।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। जी। जी। हम्म। जी।
सड़क किनारे लाइन लगी लगा होता था, रेल की पटरियों के सामने हमने देखा है कि लाइन लगा रहता था और इसके कारण लोग बीमार भी होते थे।
जी। जी। हम्म हम्म।
लेकिन प्रधानमंत्री जी आह्वान करते हैं, व्यवस्था परिवर्तन होती है और हर लोग इससे अपने आत्मसात करते हैं कि स्वच्छता मेरा अधिकार है।
जी। जी।
और प्रधानमंत्री, आप आपने देखा होगा कि माननीय प्रधानमंत्री जी खुद झाड़ू लेकर के निकले,
हम्म हम्म। बिल्कुल।
स्वच्छता को आगे रखा।
जी।
जिस रास्ते में वो चल रहे हैं, कहीं एक कागज़ का टुकड़ा भी रास्ते में मिल गया तो कागज़ के टुकड़े को उठा करके वो अपने जेब में रखते हैं।
हाँ। जी। जी।
ये संदेश दिया पूरे देशवासियों को कि स्वच्छता हम सबको अपनाना चाहिए, ये हमारा जन्म सिद्ध अधिकार है।
बिल्कुल। हम्म। जी। जी।
हर लोगों को लगा कि नहीं, प्रधानमंत्री जी ने जो कहा हमको ये बात को मानना चाहिए।
हम्म। जी।
लोग माने, शौचालय बनवाएं, शौचालय का उपयोग भी हुआ, लोटा लेकर के जाने की व्यवस्था समाप्त हुई, अनेक संकटें से छुटकारा मिला।
जी। जी। हम्म।
तो ये बड़ी व्यवस्था परिवर्तन माननीय प्रधानमंत्री जी के अगुवाई में हुआ।
जी।
और आज आपने देखा होगा कि अब तो स्वच्छता की रैंकिंग चलती है कि मेरा शहर प्रथम आए, मेरा गांव प्रथम आए, स्कूलों में स्वच्छता के अभियान चलती है।
हम्म हम्म। जी। जी। बिल्कुल।
आज हम कहीं भी जाते हैं तो अपने मित्रों के साथ बैठे रहते हैं।
हाँ। जी।
पहले क्या होता था कि खाए पिए वही फेंक करके चले गए, है ना।
जी जी। जी।
ये दुनिया की जवाबदारी हमारी नहीं है, हमारा काम है कूड़ा फेंकना, ऐसा होता था।
जी। बिल्कुल। जी।
अब हमारी जवाबदारी ये बन गई है कि हम जहाँ नाश्ता करते हैं, भोजन करते हैं, चाय पीते हैं, लेकिन उस कूड़े करकट को उठा करके ले जा कर के डस्टबिन में डालते हैं।
जी। बिल्कुल।
ये जागरूकता यदि आई है तो माननीय हमारे देश के यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के कारण आई है।
जी। बिल्कुल, और इस पहल से ना सिर्फ हमको अपने ऊपर गर्व होता है, बल्कि अपने देश के ऊपर भी गर्व होता है कि हमारा देश स्वच्छ रहे अ, सुंदर दिखे।
बिल्कुल। जी।
इसी प्रयास में अ, मैंने देखा है महोदय कि जो अ, गाँव के जो इलाके हैं, वहाँ पर भी आप देखेंगे कि जो सुंदर अ, आवास बने हैं अ, प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत, उनके आसपास भी बड़ी सुंदर सी सफाई की जाती है।
जी। जी।
गाँव की तस्वीर भी इस योजना के माध्यम से बहुत बदल रही है।
गाँव की तस्वीर भी बदली है, शहरों की भी तस्वीर और तकदीर दोनों बदली है।
जी। बिल्कुल।
आज हर व्यक्ति
हाँ।
स्वच्छता को अपना अपना रहे हैं और झाड़ू लेकर के फ़ोटो खिंचवाने में और उसे शेयर करने में उससे आनंद की अनुभूति होती है कि ये मेरा कर्तव्य है।
जी। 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 बिल्कुल।
तो ये परिवर्तन देश में आया है।
जी।
इससे पहले किसी के मन में ये सोच नहीं होता था कि ये मेरा गांव है, मेरा स्कूल है, मेरा शहर है, मुझे साफ रखना है।
जी। मुझे साफ रखना है इसको। जी।
तो ये हम सबका दायित्व बनता है।
जी।
जैसे देश में हमारा इंदौर का शहर प्रथम आ रहा है लगातार, तो मैं इंदौर के लोगों को भी और इंदौर के नागरिकों को, वहाँ के हमारे अधिकारियों को भी धन्यवाद देना चाहूँगा कि वह सबके लिए प्रेरणा सो सभी शहरों के लिए हम सबको अपनाना चाहिए।
बिल्कुल। जी। बिल्कुल। जी।
अपने घरों की सफाई रखना, अपने शहरों की सफाई रखना, अपने सड़कों की सफाई रखना, ये हमारा ये हमारा अपना कर्तव्य है।
हुँ। जी।
हम केला खाए और छिलका कहीं भी फेंक दिए, है ना, ऐसा कभी नहीं होना चाहिए।
हाँ। बिल्कुल।
ये आत्मबोध कराने वाले हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री जी हैं और मैं पूरे देश के लोगों को भी हृदय से धन्यवाद देना चाहूँगा, अभिनंदन करना चाहूँगा।
जी। जी।
माननीय प्रधानमंत्री जी इस देश के बारे में सोचते हैं, इस देश को कैसे हम लोग आगे ले जा सकें और देश का नेता वही है जो देश के बारे में जाने, देश के बारे में समझे और देश को आगे ले जाने के लिए प्रेरणा दे।
जी।
और यही काम हमारे देश के माननीय प्रधानमंत्री जी श्री नरेंद्र मोदी जी कर रहे हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल।
वो केवल इस राष्ट्र के बारे में सोचते हैं, गरीब के बारे में सोचते हैं, माताओं के बारे में सोचते हैं, किसानों के बारे में सोचते हैं, यह देश कैसे आगे बढ़े इसकी चिंता करने वाले माननीय हमारे देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी हैं।
जी, बिल्कुल और मैं बिल्कुल सहमत हूँ आपकी इस सोच से कि जो एक सुंदर सोच है वही समाज को आगे ले जा सकती है, देश को आगे ले जा सकती है। और जैसा कि आपने कार्यक्रम की शुरुआत में कहा था कि जो हमारे माननीय प्रधानमंत्री हैं, उन्होंने मर्म को समझा, गरीबों के मर्म को समझा, ठीक वैसे ही उन्होंने महिलाओं के मर्म को भी समझा कि उन्हें एक सम्मानजनक जीवन अ, जीने का अधिकार मिले, स्वच्छ भारत मिशन के तहत शौचालय निर्माण कराए गए। इससे मेरे ख्याल से अ, देश की जो करोड़ों महिलाएँ हैं, उनके जीवन में बहुत बड़े बदलाव आए हैं।
देखिए, मैं समझता हूँ कि जैसा कि मैंने कहा कि नारी सशक्तिकरण की दिशा में उठाए गए बहुत बड़ा कदम है।
बिल्कुल।
माताओं को कितनी बड़ी समस्याओं का सामना करना पड़ता था, ये कभी हमने सोच करके देखें।
जी। जी।
हमारे देश की आधी आबादी हमारी माताओं की है, हमारी बहनों की है।
हम्म, हम्म।
और जब हम देश के विकास की बात करते हैं तो जब तक हमारी माताएं सशक्त नहीं होंगी, आत्मनिर्भर नहीं होंगी, तब तक हम इस देश में विकास की कल्पना को साकार नहीं कर सकते।
हम्म। जी। जी।
इसलिए नारी सशक्तिकरण की दिशा में उठाया गया ये बहुत महत्वपूर्ण कदम है।
जी।
और माननीय प्रधानमंत्री जी ने इसको प्राथमिकता के साथ लिया, देशवासियों को आह्वान किए, देशवासियों ने भी इसे आत्मसात किए और आज उसका परिणाम पूरे देश में दिखता है।
हम्म, हम्म। जी।
हमारे गांव हो, हमारे शहर हो, हम स्कूलों में चले जाएं, हम कोई भी कार्यक्रम करते हैं, किसी भी कार्यक्रम में पार्टिसिपेट करते हैं, तो हमने देखा है लोगों को कि देखो भाई कचरा यहाँ नहीं रहना चाहिए।
जी। हम्म। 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 हम्म।
हम सब, हम, हमारे मन में होता है कि कचरा आ, फेंकना ये हमारी जवाबदारी नहीं है, कचरा उठाना हमारी जिम्मेदारी है।
जी। बिल्कुल।
तो हम कचरा उठा करके डस्टबिन में डालने में हम आत्मसम्मान का बोध हम हम सबको होता है।
जी जी, मतलब स्वच्छ भारत का जो सपना है वो हम सभी का सपना है और सबकी जिम्मेदारी है कि हम भी अपने आसपास जो हमारे इलाके हैं, जो हमारी गलियां हैं, सड़क सड़क है जो हमारे आसपास, उनकी साफ सफाई का हम भी ध्यान रखें।
भारत हाँ, बिल्कुल हाँ, सबकी जिम्मेदारी है। हम्म,
जी।
बिल्कुल, हम सबको इसका ध्यान रखना चाहिए और इसी से समाज भी आगे बढ़ता है, देश भी आगे बढ़ता है।
जी। हम्म हम्म। जी। अ, मंत्री महोदय, स्मार्ट सिटी के बारे में मैं आपसे बहुत ही संक्षेप में जिक्र करना चाहूँगी कि स्मार्ट सिटी जो है, जो हमारे शहरों को आधुनिकीकरण की ओर ले जा रही हैं, तो ये परियोजना क्या है, इसके बारे में आप हमारे दर्शकों को बहुत ही संक्षेप में जानकारी दीजिए।
देखिए, स्मार्ट सिटी के कॉन्सेप्ट को पहले हमको समझना होगा।
जी।
स्मार्ट सिटी की योजना को जब लेकर के माननीय प्रधानमंत्री जी आए
हम्म।
तो ये सोच है कि शहरों की आवश्यकताओं के अनुरूप शहरों में निर्माण कार्य होना चाहिए कि शहर में किस चीज़ की आवश्यकता है।
हम्म। जी। बिल्कुल।
स्पेसिफिक इसमें ये नहीं है कि इसमें सिर्फ यही काम करना है।
हम्म। जी।
जैसे अमृत मिशन में हम 92 परसेंट पेयजल उपलब्ध कराने के लिए खर्च करते हैं, लेकिन हम स्मार्ट सिटी में शहर की आवश्यकताओं के अनुरूप शहर को जो जो आवश्यकताएं हैं, वहाँ के स्थानीय निकाय, वहाँ के हमारे जनप्रतिनिधि, वहाँ के हमारे अधिकारी कर्मचारी, वहाँ की जनता जो जिस बात को महसूस कर रहे होंगे उस तरह के निर्माण कार्य होंगे।
हाँ। जी। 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 हम्म हम्म। जी। हम्म हम्म। जी।
इसके लिए सौ शहरों का चयन किया गया और सौ शहरों में जहाँ जहाँ जो जो आवश्यकताएं हैं, आम जनता की तरफ से जो मांग आया, जो जनप्रतिनिधि महसूस किए, उन कामों को किया गया।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। जी।
अब अब मैं एक उदाहरण आपको बता रहा हूँ।
हम्म हम्म। जी।
महाकालेश्वर, हमारे उज्जैन में महाकालेश्वर भगवान जो हम सबके आस्था के प्रतीक हैं, जहाँ महाकाल लोक की स्थापना हुई है, महाकाल लोक कॉरिडोर, है ना।
जी। बिल्कुल। बिल्कुल। जी।
तो ये स्मार्ट सिटी योजना के माध्यम से महाकाल लोक कॉरिडोर की स्थापना हुई है, निर्माण किया गया है।
हाँ, हाँ। जी।
मैंने भी जा कर के देखा,
अरे वाह! जी।
वहाँ जा कर के देखने के बाद लगता है कि क्या चीज़ बनाए हैं वहाँ पर।
हाँ। हाँ, हाँ।
तो आज आन वर्तमान समय में समय की आवश्यकताओं के अनुरूप शहर को जो आवश्यकता है उसका निर्माण होना चाहिए, ये कॉन्सेप्ट है।
हाँ, हाँ। जी। जी। हाँ, हाँ।
शहर को यदि आवश्यकता है सड़क की तो सड़क का निर्माण होगा, नाली की आवश्यकता है तो नाली का भी निर्माण होगा, यदि स्ट्रीट लाइट की आवश्यकता है तो स्ट्रीट लाइट का भी निर्माण व्यवस्था होगी, यदि पुस्तकालय चाहिए शहर को तो पुस्तकालय का भी निर्माण होगा इस स्मार्ट सिटी के माध्यम से।
जी। हाँ, हाँ। जी। हाँ, हाँ। जी। जी, जी।
ये कॉन्सेप्ट है कि शहर के आवश्यकताओं के अनुरूप वहाँ की जनता जो चाहती है उसके अनुरूप शहर का विकास हो, ये माननीय प्रधानमंत्री जी की सोच है।
जी। जी, जी।
और ऐसे उदाहरण के लिए बहुत शहरों की बात मैं बता सकता हूँ, क्योंकि समय कम है, इसलिए मैंने उज्जैन में महाकाल लोक कॉरिडोर की जो स्थापना हुई है उसके बारे में मैं आपको बताया।
जी। जी। बिल्कुल। जी, जी, एक बहुत ही सुंदर उदाहरण है और सावन का महीना चल रहा है, ख़त्म होने वाला है।
हाँ। हम्म, जी जी। बिल्कुल बिल्कुल हाँ।
तो जो आधुनिक युग की हम बढ़ रहे हैं तो स्मार्ट सिटी एक उसी का तकाज़ा है और इसकी मदद से जो हमारा देश है वो भी आधुनिकीकरण के युग की तरफ जाके और उसको प्राप्त कर सकता है, लक्ष्य को प्राप्त कर सकता है।
जी। बिल्कुल हाँ। जी।
मंत्री महोदय, चलते-चलते आप जनता को क्या संदेश देना चाहेंगे कि किस तरह से वो अपने सपनों के भारत को आकार देने में अपनी भूमिका निभा सकते हैं?
मैं सबसे पहले तो बिलासपुर संसदीय क्षेत्र की जनता, हमारी माताएं बहनें, हमारे सभी देवतुल्य कार्यकर्ताओं को हृदय से नमन करता हूं, प्रणाम करता हूं।
जी।
आप सबके अपार स्नेह आशीर्वाद से मुझे लोकतंत्र की सबसे छोटी इकाई ग्राम पंचायत से लोकतंत्र की सबसे बड़ी इकाई लोकसभा में जाने का सौभाग्य मिला।
जी। जी।
तो आपका ये भाई आप सबको नमन करता है और मैं छत्तीसगढ़ की जनता का को भी हृदय से धन्यवाद देता हूँ, प्रणाम करता हूँ, जिनके अपार स्नेह आशीर्वाद से दुनिया के सर्वाधिक लोकप्रिय नेता माननीय नरेंद्र मोदी जी के मंत्रिमंडल में सम्मिलित होने का सौभाग्य मिला है।
जी। जी। जी।
तो मैं यही कहूँगा आप सबसे, पूरे देशवासियों से और विशेष करके छत्तीसगढ़ वासियों से कि माननीय नरेंद्र मोदी जी 140 करोड़ देशवासियों के बारे में सोचते हैं, या देश कैसे आगे बढ़े, या देश कैसे तरक्की करे।
जी।
सब लोगों के जीवन में खुशियाँ कैसे आएँ, इसीलिए वो काम करते हैं।
बिल्कुल। जी।
तो हम सब एक साथ मिलजुल करके हम सब लोग, यह राष्ट्र हमारा है, यह देश हमारा है, इस भावना के साथ यदि हम सब लोग काम करेंगे,
जी।
इस देश की मिट्टी पानी में, इस देश की प्रकृति में यदि हमारा अधिकार है तो हमारा कर्तव्य भी है, उत्तरदायित्व भी है।
बिल्कुल।
हम इसको जानें, समझें और इसे अपना मान करके हम सब साथ मिलजुल करके काम करेंगे तो निश्चित रूप से हमारा देश आगे बढ़ेगा और विश्व गुरु के रूप में हमारे देश की पहचान होगी।
जी। जी, बिल्कुल, हम भी यही उम्मीद करते हैं कि आपका सपना साकार हो। चलते-चलते एक और लोभ आ गया है मेरे मन में, आपसे एक छोटा-सा प्रश्न करने का कि आपके सपनों का भारत और सपनों का छत्तीसगढ़ कैसा हो?
बहुत अच्छा प्रश्न किया आपने।
जी।
भारत भारत में हर संभावनाएँ हैं।
जी।
भारत के, भारत में हर तरह की प्रतिभाएँ हैं।
जी।
छत्तीसगढ़ में हर तरह की प्रतिभाएँ हैं। उन प्रतिभाओं को जिस प्रकार सरकार काम कर रही है, माननीय नरेंद्र मोदी जी की सरकार, उन प्रतिभाओं को पहचान करके, उन प्रतिभाओं को हम सहारा दे करके यदि हम आगे बढ़ाने का काम करेंगे तो छत्तीसगढ़ में वो जो खुशियाँ हम चाहते हैं, छत्तीसगढ़ में जो तरक्कियाँ चाहते हैं, वो छत्तीसगढ़ में भी मिलेगी और भारत देश में भी मिलेगा।
जी। हुँ, हुँ। जी। जी। जी।
हर व्यक्ति की प्रतिभाओं को पहचान करके उसके विकास के लिए काम करना।
जी। बहुत ही सुंदर शब्द, बहुत ही सुंदर विचार। अ, मंत्री महोदय, हम उम्मीद करते हैं कि आपका ये सपना बहुत जल्द साकार हो। आप अपने व्यस्त शेड्यूल में से समय निकालकर हमारे स्टूडियो में आए और दर्शकों को इतने अच्छे-अच्छे अ, विचार दिए, इतनी अच्छी संभावनाएँ दिख-, दिखाई उनको, इसके लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद मोनिका जी, और मैं सभी दर्शकों को हृदय से धन्यवाद देता हूँ।
जी, बहुत-बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
दर्शकों, उम्मीद है कि हमारा आज का कार्यक्रम आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी के साथ हमको दीजिए इजाज़त। नमस्कार।